दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sleepy Classes के आज के हमारे सेशन में। मेरा नाम है रविकांत और आज हम सीखने जा रहे हैं कि कैसे Sociology के current affairs को प्रिपेयर करें। तो current affairs को प्रिपेयर करना है तो सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है वो है सोर्स। सोर्सेस का अर्थ क्या है कि कहाँ से न्यूज़ और करंट इवेंट्स को पढ़े हैं जो कि जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि आपके एग्जाम में उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाए। तो तीन इंपॉर्टेंट सोर्स हैं, उसको याद कर लीजिए। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सोर्स है वो है इंडियन एक्सप्रेस, राइट। इसके बाद Hindu, and the most important is nowadays becoming is EPW, that is a journal, weekly journal है। वीकली इसके इश्यूज आते हैं जिसमें अराउंड टेन ट्वेल्व आर्टिकल्स होते हैं, राइट। तो not more than से फोर्टीन फिफ्टीन आर्टिकल्स जो है वो इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे Sociology के पर्सपेक्टिव से। उसमें से भी छाटना बहुत ज़रूरी है because all the articles you can not read, right. तो वो भी देखेंगे कैसे आइडेंटिफाई करें कौन सा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो मोटा मोटी आपको हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस और ईपीडब्ल्यू इसको तो डेफिनेटली पढ़ना है, राइट। इसके बियॉन्ड भी जा सकते हैं बट I would say कि ना जाए क्योंकि आपके पास टाइम की कमी होती है। अब यही क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। आप देखोगे 2022 में एक टॉप, एक टॉप, एक टॉपिक पे या फिर एक आर्टिकल आया था on distinctiveness of feminist methodology. 2023 में डायरेक्टली क्वेश्चन आ गया, distinctiveness of feminist method of social research, what is distinctive distinctiveness of feminist method, right. तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कई बार इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली एक मैरिज को नल नलीफाई करा था because उसमें जो रिचुअल्स है वो पूरे नहीं किए गए थे, सप्तपदी के रिचुअल्स पूरे नहीं। और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक अपनी सोशल कमेंट्री भी दी कि क्या हो रहा है आज की डेट में, रिचुअल्स को जो है इंपॉर्टेंस नहीं दिया जा रहा है, शादी तो एक कमर्शियल एक्टिविटी बन गई है, नाच गाना डेकोरेशन वगैरह वगैरह। तो उसके ऊपर 2024 में यानी कुछ महीनों बाद ही जो एग्जाम हुई उसमें क्वेश्चन पूछा गया कि marriage as an institution has gone radical transformation from ritual to commercial in its outlook, right. तो आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना बहुत जरूरी है और पता होना चाहिए कि कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है। तो वही चीज़ आ जाती है नेक्स्ट कि how to identify important news article. तो सबसे पहली चीज़ जो चीज़ आपको मैं बताऊंगा वो है सिलेबस। सिलेबस को रट लीजिए, सिलेबस की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं UPSC के साइट से या हमारे साइट से। उसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से रट लीजिए। अगर आपको उसकी आइडिया नहीं है, मतलब पूरी तरह से अंडरस्टैंडिंग नहीं है उन टॉपिक्स की, that is also fine, बस रट लीजिए ताकि आप जब भी न्यूज़ पढ़ेंगे तो आपको आप रिलेट कर पाएंगे, राइट। ये शायद Sociology से रिलेटेड है, राइट। तो सबसे पहली वो चीज़, कुछ टिप्स भी बता देता हूँ कि कैसे आइडेंटिफाई करें किसी आर्टिकल को कि Sociology से या उस, उसके ऊपर कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है या नहीं। तो सबसे पहली चीज़ है वो हेडिंग। आप देखोगे जो जो न्यूज़ आर्टिकल आता है उसकी हेडिंग काफ़ी हद तक बता देती है कि ये आ, जो आर्टिकल है ये किस पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड है, राइट। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आर्टिकल है desanskritization of Kurmi identity in Jharkhand, कि कुर्मी कम्युनिटी जो है वो डी संस्कृताइज हो रही है, राइट। संस्कृताइजेशन Sociology में एम एन श्रीनिवास ने दिया हुआ कंसेप्ट है, राइट। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको पता चल जाता है कि ये डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Headings are very important. Of course if you feel कि ये पर्टिकुलर आर्टिकल इंपॉर्टेंट है बट हेडिंग से पता नहीं चल रहा है, उसको देख लीजिए, इंट्रोडक्शन कंक्लूजन पढ़ लीजिए, पूरा आर्टिकल पढ़ने की जरूरत नहीं है, राइट। नेक्स्ट is authors. जो आर्टिकल लिखने वाला है वो भी व्यक्ति जो है क्रेडिबल होना चाहिए। कोई भी ऐरा गैरा तो कह रहा अगर आर्टिकल लिखता है तो उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो थिंकर्स है, राइट, जो प्रोफेसर्स है, इंस्टीट्यूशन में रिसर्च कर रहे हैं, उनके आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट, बिकॉज बहुत ही एकेडमिक तरीके से वो आर्टिकल लिखते हैं और उसके उसके पॉइंट्स बन सकते हैं, हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंडियन एक्सप्रेस के अंदर जो आर्टिकल्स लिखते हैं कुछ लोग, इनके नाम आप याद कर सकते हैं, Christophe Jaffrelot, Satish Deshpande and so and so forth. Hindu के भी कुछ इंपॉर्टेंट, हिंदू में भी कुछ लोग जो आर्टिकल देते हैं, लिखते हैं, कुछ important figures, authors Neera Chandhoke, John Dreze, right, इनको भी आप देख लीजिए। और इसके अलावा भी नए नए सोशोलॉजिस्ट हैं जो आर्टिकल्स लिखते हैं, वो भी बहुत बढ़िया होते हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। अब सिर्फ सोशोलॉजिस्ट नहीं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट भी अगर कोई लिखता है, that is also important for you. Next important चीज़ है वो है बुक रिव्यू। कई बार किताब जो है, जो रिसेंटली कोई किताब आई है, राइट, या फिर कोई पुरानी किताब है, उसका भी रिव्यू किया जाता है। कोई एक व्यक्ति उसको रिव्यू करता है और उस उस किताब को क्रिटिक करता है, उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता है। तो हमारे लिए हमको किताब पढ़ने की पूरी जरूरत नहीं, वो बंदा करके दे रहा है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उठाएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स उठाएंगे और उसको अपने आंसर में लिख देंगे, राइट। तो बुक रिव्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और ईपीडब्ल्यू में इसके ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स बनते हैं, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है बुक रिव्यू पे। आप देखोगे 2024 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the nature of sociology, highlights its relation with social anthropology, यानी सोशोलॉजी और सोशल एंथ्रोपोलॉजी में क्या रिलेशन है। बुक रिव्यू था एक, sociology and social anthropology in South Asia, एक किताब पे रिव्यू किया गया था। डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको you don't even have to read the whole article, आपको पता है सोशोलॉजी और सोशल एंथ्रोपोलॉजी दो इंपॉर्टेंट फील्ड है और ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट, कंपेयर की करने को कहा जाता है। तो you you can just do it on your own और you can read the whole article and you can make points around it, right. अब क्या सारा जो आपका आर्टिकल है या जो भी न्यूज़ आइटम पढ़ रहे हैं वो पूरा आपको रिमेंबर करना है? ऑफ कोर्स नहीं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिमेंबर करने हैं। आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हाईलाइट करना है आपको। तो क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है? Examples, case studies, keywords, definitions, reports, data, book name, book name और उसकी जो फाइंडिंग्स है, कुछ हाईलाइट्स है, तो वो गुड आर्ग्यूमेंट्स, कई बार अच्छे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, राइट। डेफिनेशन की बात करो तो आप देखोगे जब सेम सेक्स मैरिज चल रहा था तो इंदिरा जयसिंह नाम की एक बहुत बड़ी वकील है, उन्होंने अपनी परिभाषा दी कि मैरिज क्या होता है, राइट, एक सेम मैरिज का अर्थ क्या है, तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बस वो डेफिनेशन याद कर लेनी है, वो नाम याद कर लेना और उसको बस अपने आंसर में चेप देना है, right. So good arguments, all this things becomes very important. अब इज दिस इनफ कि बस आपने मार्क कर लिया, उसको रीड कर लिया? नहीं, आपको इंटरलिंकेज भी करते आना चाहिए। इंटरलिंकेज यानी जो न्यूज़ में पढ़ रहे हैं वो आपको इंटरलिंक करना है with your current, with your with your things that you read in your books, right. आप जो भी पढ़ते हैं, प्रिपेयर करते हैं, वो uh, कोई कंसेप्ट हो, थियोरी हो, कोई थिंकर हो, राइट, उससे इंटरलिंक करना है। कई बार जो है वो इंटरलिंक आर्टिकल में खुद दिया जाता है, जैसे सत्यशोधक समाज 150 साल हो गए इसको 2023 में इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 2024, 25, 26 में, राइट। तो सोशल मूवमेंट हमारा एक टॉपिक है, उसके ऊपर एक आर्टिकल आया था जिसमें डायरेक्टली उन्होंने कहा था कि एक एक आर्ग्यूमेंट दिया था और उसको डायरेक्टली लिंक किया था with Antonio Gramsci, Italian Marxist thinker है, उनसे बताया कि ये कैसे एंटोनियो ग्रामसी का जो आइडिया है कि रेवोल्यूशन या फिर जो आप आपका रेवोल्यूशन होता है इन जनरल, उसकी प्री कंडीशन है कि you have to be free from mental servitude, right. तो सत्यशोधक समाज का गोल क्या था कि शूद्रास को मेंटल सर्विट्यूड से मुक्त करना, तो डायरेक्टली इंटरलिंक है, राइट। इसी तरह आपको डायरेक्टली अगर आर्टिकल में दिया गया है कोई थिंकर तो डेफिनेटली वो आपके लिए अच्छा है, बट आपको अपने एंड से भी ये करना है, राइट। जो भी आपके आर्ग्यूमेंट्स है, जो भी आप पढ़ते हो न्यूज़ में, राइट, जो भी पॉइंट्स पढ़ते हो उसको आपको लिंक करना है with the subject matter, right. आपका, आपके की कंसेप्ट हो सकते हैं, कोई थिंकर हो सकता है, राइट। इससे क्या होगा कि आप ये एक एक्सरसाइज होगा, जब आप आंसर लिखोगे, राइट, तो you will be have already created interlinkages, right, with examples, case studies which you can directly quote in your answer, right. तो ये आपको प्रिपेयर पहले करना है। अब कितने ज़्यादा न्यूज़ आइटम्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, आप देखोगे सारा तो इंपॉर्टेंट ही है आपकी UPSC की प्रिपरेशन से ऑफकोर्स, बट Sociology का अगर हम बात करें, Sociology से रिलेटेड न्यूज़ आर्टिकल्स की बात करें तो स्पेसिफिक है, बहुत कम आर्टिकल्स आते हैं, अराउंड 15 से ज़्यादा आर्टिकल्स जो है, मैंने तीन जो सोर्सेस का है उनमें मिला के मैं कह रहा हूँ कि 15 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स नहीं, because we prepare it, right, prepare for our students, right. तो हमें पता है 15 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स नहीं होते जो सच में जिसके ऊपर चांसेस है कि Sociology से रिलेटेड हो सकते हैं, बट जिसपे there is a good chance कि इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आ सकता है, राइट। सो 15 से ज़्यादा नहीं होते किसी भी मंथ में। तो how do we do it at Sleepy Classes? आप देखो कि हम हर महीने महीने के महीने जो है current affairs प्रिपेयर कराते हैं, not more than 12, बारह से ज़्यादा नहीं कराते। कई बार हो जाता है कि 14-15 हो गए, कई बार 7-8 हो गए, जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है या फिर करंट इवेंट्स है उसको हम पढ़ाते हैं। और सिर्फ यही नहीं करते, हम उसको जो है चैप्टर से इंटरलिंक करते हैं, राइट। कौन सा आर्टिकल किस चैप्टर में आता है, कौन से पेपर में आता है, उसको भी इंटरलिंक करके बताते हैं। जैसे यहाँ पे एक आप देखोगे कि रिसेंटली एक आर्टिकल आया था ऑन मॉरल मॉरलिटी लॉ, जो तालिबान जो है वहाँ के महिलाओं के ऊपर मॉरलिटी लॉ या मॉरल लॉ को है इंप्लीमेंट कर रही है, तो डेफिनेटली वो stratification, mobility, religion and society and politics and society से रिलेटेड है, राइट। तो इसको इंटरलिंक करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप रिविजन करेंगे you should know कि कहाँ से uh, कौन सा आर्टिकल मेरे लिए इस टॉपिक के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो मैं उसको तुरंत तुरंत रिवाइज कर सकता हूँ, राइट। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। So all everything is covered in one course. 10, 12, 13, 14, 15, 15 से ज़्यादा आपको न्यूज़ इवेंट नहीं पढ़ने पड़ेंगे, राइट। और uh, दो घंटे से ज़्यादा आपको टाइम नहीं देना पड़ेगा किसी भी मंथ को कवर करना है, कवर करने के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कैसे हमने इंपॉर्टेंट चीज़ें ही अपने कोर्स में रखी है, जो मेन कंटेक्स्ट है वो और जो Sociology से रिलेटेड पॉइंट्स है, राइट। और लिंकेजेस, मैंने जैसे कहा था कि जो आप पढ़ते हो उसको लिंक करें, तो यहाँ पे जब अफगानिस्तान जो है फॉर्मलाइज कर रही है morality law for the women over there, so it is related to Max Weber concept of authority, right. Authority के क्या क्या टाइप है, traditional authority, charismatic authority and legal rational authority. तो ये जो है जब शरिया को इम्पोज किया जा रहा है और उसको लीगलाइज किया जा रहा है, तो एक ट्रेडिशनल अथॉरिटी जो है वो लीगल रैशनल अथॉरिटी में कन्वर्ट हो रही है। ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए। अब if you don't know what authority, legal rational is, that's all right, आप उसको बाद में ध्यान से पढ़ सकते हैं, but my my only intention is that you have to create linkages between what you read and what you what you consume, right.
तो सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मार्क करनी है। देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ जो रेड में मार्क किया है that is what is important, right. सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बैन किया गया सिंगिंग, रीडिंग और रिसाइटिंग इन पब्लिक, इसको हम जुडिथ बटलर के परफॉर्मेटिव जेंडर, जेंडर परफॉर्मेटिव से जोड़ के देख सकते हैं, जहाँ पे वो कहती है कि जेंडर जो है वो परफॉर्मेंस में दिखाई देता है। तो यहाँ पे तालिबान जो है महिला को कह रही है कि आपको फेमिनिन तरीके से बर्ताव करना है, you have to perform femininity, right. तो और वो फेमिनिटी को जो है वो कौन डिसाइड कर रहा है कि फेमिनिन क्या होता है, वो भी सोसाइटी डिसाइड कर रही है, राइट। सो इस तरह आपको रिलेट करना है और सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रेड में मार्क किया है वही इंपॉर्टेंट है, या फिर वो आप उसको नोट्स में अपने लिख सकते हैं, शॉर्ट में, क्रिस्प नोट्स में आप उसके याद कर सकते हैं। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। जैसे यहाँ पे यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट ऑफिशियल है रवीना शमदासानी, उन्होंने कहा था कि ये जो है, ये जो लॉ लाया गया है तालिबान के द्वारा, ये महिलाओं को फेसलेस वॉइसलेस शेडो बना देगी। तो इतना ही इंपॉर्टेंट है, इस, इससे ज़्यादा आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आपकी कहीं पे लिखने की जरूरत नहीं है, और इसी को आपको रिप्रोड्यूस करना है आंसर में, right. So you can see here we have linked it with the concept of totalitarianism of Hannah Arendt, right. So linkages, making sure that you only remember the most important points over there. Definitely हम पूरा एक आर्टिकल जो है अगर 500 शब्द का है तो उसको हम जो है रिड्यूस कर पाते, समराइज कर पाते इंटू 250 वर्ड्स, राइट। और उसमें भी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें उसको हम मार्क करते ताकि आपके लिए आसानी हो रिविजन करने में और की पॉइंट्स बनाने में, राइट। अब आप देखोगे कि एक और टॉपिक था, एक और आर्टिकल था संजय श्रीवास्तव पे ऑन कास्ट सिस्टम, तो इसके ऊपर हमने क्वेश्चन भी बना दिया, आपके लिए एक क्वेश्चन भी बना दिया कि आप अपने एंड से प्रैक्टिस कर पाओ। Examine the challenge of addressing caste based inequalities in contemporary, how do cultural and economic factor contribute to persistence of caste hierarchy. क्या कास्ट हायरार्की को रिप्रोड्यूस करने में या फिर उसको वो परसिस्ट कर रहा है, why? Because there are some factors, cultural economic factors, वो कौन से फैक्टर्स है वो आप बताएं। तो आर्टिकल को पढ़ने के बाद आप इसको डेफिनेटली इसको काफी हद तक इसको सॉल्व कर पाएंगे, राइट, क्योंकि आर्टिकल से ही हम वो क्वेश्चन बनाते हैं। और ये क्वेश्चन आप अगर प्रैक्टिस करते हो तो एग्जाम में आप प्रिपेयर्ड होंगे कि किसी भी टॉपिक पे, कोई भी करंट इवेंट पे कोई क्वेश्चन आए, you will be prepared because you have done it already, right. तो we not only give current affairs, summarize it, may um, ensure that you, uh, you, uh, you focus on the most important part, link it with the uh, subject matter, as well as give you the uh, questions on which you can practice, right? So आप कोर्स को डेफिनेटली आप इफ यू फील कि आपको कोर्स की ज़रूरत है, you can definitely look into this course. Price भी बहुत uh, कम है और इसमें इन डेप्थ वीडियो लेक्चर, यानी मैं आपको जो है वीडियो लेक्चर के द्वारा uh, पूरा जो आर्टिकल है उसको समझाऊंगा, उसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है उसका अर्थ क्या है वो बताऊंगा, उसको लिंक करूंगा, जो जो चीज़ें मैंने अभी तक डिस्क्राइब की वो सारी चीज़ें की जाएगी, राइट, ताकि आप मास्टर कर पाए कंटेम्प्रेरी इश्यूज को, आपकी कंप्रेहेंसिव अंडरस्टैंडिंग हो और रिविजन भी आप अच्छे से कर पाए और उसको रिप्रोड्यूस कर पाए अपने आंसर्स में। So that's it from today's session. Thank you.